चलिए बिहार पर आते हैं। चार सीटें नीतीश कुमार की घट गई, पाँच सीटें आपकी घट गई 2019 के मुकाबले।
हम्म। हम्म।
क्या कारण रहे?
देखिए अग्निवीर योजना जो है एक इम्पोर्टेंट फैक्टर था।
हम्म।
ये अंडर करंट था, इसको जो है समझने की ज़रूरत है। बिहार में, यूपी में कंफर्ट जोन तो था ही राजस्थान में, हरियाणा में अग्निवीर जो है इम्पोर्टेंट फैक्टर। और जो हम लोग किसान आंदोलन समझते थे, किसान आंदोलन से बड़ा आंदोलन था अग्निवीर का आंदोलन।
जिस पर ध्यान नहीं गया किसी का भी।
इस पे ध्यान किसी को नहीं गया। वो जो रेलवे में जो है कुछ उपद्रवियों ने रेलवे को जला दिया तो अग्निवीर आंदोलन जो है कुछ नेताओं ने समझा कि यहाँ पे आंदोलन खत्म हो गया।
हम्म। हम्म।
नहीं, वो सड़क पे आंदोलन खत्म हो गया।
हम्म।
युवाओं के दिमाग में वो आंदोलन चल रहा था और वो चल रहा था और उन लोगों ने जो है वोट नहीं दिया या हमारे समर्थन में नहीं दिया।
हम्म।
अग्निवीर योजना मतलब कि एक ऐसी योजना थी जिसको सरकार या तो समझा नहीं पाई या तो बच्चे समझ नहीं पाए, ये दोनों हो सकता है।
हम्म।
लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा कि अग्निवीर योजना जो है बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर था। बहुत सारे लोग इस पे बोलने से डरना चाहते हैं, लेकिन हम जैसे लोग अगर नहीं बोलेंगे तो सही चीजें नहीं आएगी, क्योंकि यूथ के बीच में अगर आ, सबसे ज्यादा कोई रहता है तो हमारे जैसे लोग रहते हैं।
हम्म।
और युवाओं के लिए मैंने बहुत सारा वीडियो बनाया है, उनके आंदोलन में मैंने साथ दिया, उनके साथ मैं खड़ा रहा हूं, उनकी समस्याओं को देखा हूं। तो मैं तो ये कहूंगा कि अग्निवीर योजना जो है इंपॉर्टेंट फैक्टर था,
सोचने की ज़रूरत है अग्निवीर पर दोबारा से,
एकदम सोचना चाहिए।
क्योंकि कोई भी जो योजना है वो पूरी तरीके से ना तो गलत ही हो सकती है, ना पूरी तरीके से सही हो सकती है।
आप सोचिए, उसमें सुधार कीजिए, वरना यूथ को बुलाइए, आप यूथ को समझाने का प्रयास कीजिए, डेलीगेट्स बनाइए, अलग अलग स्टेट में जाके जो है यूथ के साथ मीटिंग करे।
हम्म।
बड़े बड़े कॉन्वोकेशन सेंटर बन गए हैं, जैसे दिल्ली में प्रगति मैदान में बन गया, बिहार में जो है गांधी मैदान के पास है कॉन्वोकेशन सेंटर, वहां पे यूथ को आमंत्रित कीजिए, सवाल पूछिए, वो सवाल पूछेंगे, आप सवाल का जवाब दीजिए, आप सवाल पूछिए वो जवाब देंगे, और कन्विंस कीजिए।
हम्म।
या तो इसमें सुधार कीजिए, जो युवाओं का मांग है वो आप मांग को पूरा कीजिए, वरना जो है आप जिस प्रकार से अग्निवीर योजना को इंप्लीमेंट किए हैं उस योजना के तहत जो है आप युवाओं को कन्विंस कर लीजिए। ये ये काम करना पड़ेगा किसी भी हाल
ये मुद्दा जो है, विवाद जो है सुलझाना पड़ेगा, तभी जो है आगे बढ़े तो बेहतर रहेगा।
नहीं।
अच्छा, युवाओं की बात है तो पेपर लीक कितना बड़ा जो है समस्या रहा,
ये रहा रहा एकदम हंड्रेड।
क्योंकि एक युवा तैयारी करता है।
देखिए यूपी में चुनाव के पहले पेपर लीक हो गया, वो जो है बहुत बड़ा मुद्दा रहा।
हाँ। हम्म।
बिहार में जो है पेपर लीक हुआ, वो मुद्दा रहा।
हम्म।
देखिए आप जो है आ, सब कुछ पे बात करते हैं। आप बड़े बड़े चैनलों पे चले जाइए, हर चीज़ पे बात होता है।
हम्म।
जाति फैक्टर, ये फैक्टर, वो फैक्टर, यूथ फैक्टर पे बात ही नहीं होता है। कोई बात ही नहीं करना चाहता है, कोई नहीं बात करना चाहता है भाई, कोई नहीं।
अब कर रहे हैं ना अब दिखा दिया यूथ ने। हम्म।
यूथ फैक्टर पे कोई नहीं बात करना चाहता है।
हम्म।
यूथ की समस्याओं को कोई देखिए, किसान आंदोलन हुआ, किसान आंदोलन से बड़ा ही आंदोलन था जो है युवाओं का आंदोलन।
हम्म।
किसान आंदोलन में सरकार ने जो है बिल को वापस लिया। यूथ पे बात कीजिए, और बात होना चाहिए यूथ पे, और बिहार के ही नहीं पूरे देश के युवाओं पे बात होना चाहिए।
तो
अगर यूथ पे बात नहीं करेंगे और यूथ के मन में सरकार के प्रति अगर शंका थोड़ा भी हो गया तो नुकसान झेलना पड़ेगा।
हम्म। तो जिस तरीके से जिस वक्त आप एक यूट्यूबर थे युवाओं की आप आवाज़ उठाते थे आपने खुद बताया।
हम्म।
अब बीजेपी नेता होने के बाद भी क्या युवाओं के मुद्दे उठाएँगे?
क्या यह गुनाह है क्या? मतलब भारतीय जनता पार्टी में या सरकार में शामिल होने के बाद युवा का मुद्दा नहीं उठाया जाता है क्या?
आवाज़ उठाएँगे? नहीं। नहीं देखिए।
ये कांग्रेस में ऐसा होता होगा, पाबंदी लगती होगी कि भाई जो है आप देखिए, हम जै हम जैसे थे, हमने बोला था कि चार तारीख के बाद जो है, चार तारीख से पहले जो है हम अपनी पार्टी के कार्यकर्ता हैं, उस हिसाब से काम करेंगे, जैसे हम चाहेंगे कि हमारी पार्टी जो है चार सौ पार जाए।
हम्म। हम्म।
चार तारीख के बाद जो है हमें जो समस्याएँ भी दिखेगी उस पर भी बात करेंगे।
हम्म।
और मैं बात कर रहा हूं भाई, अग्निवीर योजना पे जो है चर्चा होना चाहिए, युवाओं पे चर्चा होना चाहिए। युवाओं के मन में जो है सरकार के प्रति जो है नकारात्मक भाव अगर जा रहा है रोजगार को लेके, तो आप उसे समझाइए कि भाई हम रोजगार दे रहे हैं, हम इस चैनल्स के थ्रू नहीं, हम इस चैनल के थ्रू दे रहे हैं। पहले तुम जो है पचास हजार तक का ही नौकरी के बारे में सोचते थे, अब हम तुमको पांच लाख तक का कमाने के लिए दे रहे हैं।
हम्म।
बात कीजिए, कन्विंस कीजिए, वहां तक मैसेज पहुंचाइए, मैसेज पहुंचाना चाहिए। जो नेता थे ना वो सो गए थे, कन्विंस करना बंद कर दिए थे, बात करना बंद कर दिए थे। अपने अपने क्षेत्र में जो नेता लोग हारे हुए हैं एनडीए गठबंधन के, मोदी जी के इतना अच्छा काम करने के बावजूद, भारतीय जनता पार्टी के सरकार में इतना अच्छा काम होने के बावजूद, सड़कें बनी, बिजली आया, इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत हुआ, उज्ज्वला योजना आया, आयुष्मान कार्ड आया, राम मंदिर बना, धारा 370 हटा, सीए और एनआरसी, सब कुछ होने के बावजूद इतना काम पिछले दस साल में जितना काम हुआ है ना, उतना काम जो है ना सत्तर साल में नहीं हुआ।
बिल्कुल।
उसके बावजूद जो है एक निगेटिव मैसेज गया युवाओं में।
हम्म।
उन युवाओं को कन्विंस करने की जिम्मेवारी जो है स्थानीय सांसदों की थी। जो लोग जो है पांच पांच लाख वोटों से चुनाव जीतते थे, वो पचास हजार पे आ गए, वो एक लाख पे आ गए।
वो तो वो तो इस देश का इतिहास रहा है पहले से, जो सांसदों का काम है कानून बनाना, नीतियां बनाना, वही काम वो नहीं करते हैं, बाकी सब काम करते हैं।